हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आप सभी का online study zone में। Aaj Ke is video में बात करेंगे Ghatna Chakra Bihar Si Book से एंशिएंट हिस्ट्री और केमिस्ट्री दो टॉपिक्स को कवर करेंगे, तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आपने इससे पहले के चार पार्ट्स को नहीं देखा तो चारों वीडियो को जाकर के प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं, मिल जाएगी। तो चलिए शुरू करते हैं और काफ़ी अच्छे अच्छे प्रश्न दिए गए, तो एंड तक ज़रूर देखिएगा। तो देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहला जो टॉपिक हम बात करेंगे एंशिएंट हिस्ट्री में बौद्ध धर्म। ठीक है, बौद्ध धर्म को आज कंप्लीट करेंगे, तो शुरू करते हैं। गौतम बुद्ध का जन्म कपिल वस्तु के निकट लुम्बिनी में पाँच सौ तिरसठ ईसा पूर्व में हुआ था, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। सेकंड पॉइंट है कि बुद्ध का जो पिता थे शुद्धोदन थे, शाक्यगण के प्रधान थे और इनकी माता जो थी माया देवी कोलीय गणराज यानी कि कोलीय वंश की कन्या थी। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि उनकी माता किस वंश से संबंधित थी, कोलीय वंश से संबंधित थी, ये ध्यान रखिएगा। गौतम बुद्ध के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ था। ठीक है, सिद्धार्थ ध्यान रखेंगे। उनतीस वर्ष की अवस्था में उन्होंने गृह त्याग किया था, जिसे बौद्ध ग्रंथों में महाभिनिष्क्रमण कहा जाता है। तो डायरेक्ट पूछा जाता है कि महाभिनिष्क्रमण का अर्थ क्या था, तो महाभिनिष्क्रमण हम गृह त्याग को कहते थे, जब उन्होंने उनतीस वर्ष की अवस्था में गृह त्याग किया था। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि मौर्यवंशीय शासक अशोक ने रुम्मिनदेई अभिलेख से सूचना मिलती है कि शाक्यमुनि बुद्ध का जन्म लुम्बिनी में हुआ था। तो ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है कि कहाँ किस अभिलेख से पता चलता है, तो रुम्मिनदेई अभिलेख से पता चलता है कि उनका जन्म लुम्बिनी में हुआ था। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि गौतम बुद्ध ने अपना प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था और इस प्रथम उपदेश को धर्मचक्र प्रवर्तन कहा जाता है। क्या कहा जाता है? धर्मचक्र प्रवर्तन। तो ऊपर हम लोगों ने देखा महाभिनिष्क्रमण और यहाँ पे धर्मचक्र प्रवर्तन, तो ये दोनों भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा कि धर्मचक्र प्रवर्तन क्या था, प्रथम उपदेश जो कि सारनाथ में दिया गया था, उत्तर प्रदेश के सारनाथ में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि महात्मा बुद्ध ने मल्ल गणराज्य की राजधानी कुशीनारा में चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में अस्सी वर्ष की अवस्था में शरीर का त्याग किया था, यानी इनकी मृत्यु हुई थी चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनारा में। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि बौद्ध ग्रंथों में इसे महा महापरिनिर्वाण कहा जाता है, यानी जो इनकी मृत्यु हुई इस मृत्यु को महापरिनिर्वाण कहा जाता है, तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है कि छः वर्षों की कठिन साधना के पश्चात पैंतीस वर्ष की अवस्था में वैशाख पूर्णिमा की रात्रि को एक पीपल के वृक्ष के नीचे गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ। ये कहाँ ज्ञान कहाँ पे प्राप्त हुआ था? तो बोध गया में, और वो स्थान जो कि बिहार के गया में स्थित है, ये चीज़ ध्यान रखिएगा। ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट है कि ज्ञान प्राप्ति के बाद जो थे गौतम बुद्ध, इनको बुद्ध कहलाए। ठीक है, आगे है कि बुद्ध के सबसे जो अधिक शिष्य थे वो कहाँ से थे? तो कोसल राज्य में हुए थे सबसे अधिक शिष्य कोसल राज्य में। अगला प्रश्न है कि महात्मा बुद्ध वत्सराज उदयन के शासनकाल में कौशाम्बी आए थे। ये उतना इंपॉर्टेंट तो नहीं है, कभी पूछा नहीं गया, लेकिन आप याद रखिएगा। अगला पॉइंट से कि बौद्ध प्रथम जो बौद्ध संगीत हुई, हुई थी, प्रथम बौद्ध परिषद बुद्ध की मृत्यु के तत्काल बाद राजगृह यानी कि कह सकते हैं राजगिरी के आ, सप्तपर्णी गुफा में हुआ था। ये पूछा जाता है कि सप्तपर्णी गुफा कहाँ पे स्थित है, तो याद रखिएगा राजगीर में स्थित है सप्तपर्णी गुफा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला पॉइंट बनता है कि अजातशत्रु जो थे महात्मा बुद्ध के समकालीन थे, ये चीज़ ध्यान रखिएगा, इनके समकालीन थे। प्रथम बौद्ध संगीति की अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप ने की थी, ये याद रखिएगा, महाकश्यप अजातशत्रु के समय में हुआ था। ठीक है, सेकेंड पॉइंट है कि द्वितीय बौद्ध संगीति का आयोजन कालाशोक, ठीक है, कालाशोक के शासनकाल में, जो कि शिशुनाग वंश के था, और इनकी मृत्यु के यानी कि गौतम बुद्ध की मृत्यु के 100 वर्षों के बाद हुआ था 383 ईसा पूर्व में। तृतीय बौद्ध संगीति सम्राट अशोक के शासनकाल में पाटलिपुत्र में हुआ था, ये भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि मोगलीपुत्र तिस्स जो कि तृतीय बौद्ध संगीति के अध्यक्ष थे, ये इंपॉर्टेंट होगा। चतुर्थ बौद्ध संगीति कनिष्क के शासनकाल में कुंडनवल में हुआ था, जो कि कश्मीर में है, ये याद रखेंगे। और इसकी अध्यक्षता किसने की थी? वसुमित्र, यानी कि चौथा जो बौद्ध संगीति हुआ था इसमें इसकी अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी और उपाध्यक्ष जो थे वो अश्वघोष थे। यहाँ पे एक पॉइंट्स याद रखिएगा कि कनिष्क के जो समय में चौथा बौद्ध संगीत हुआ था, इसमें जो ये बौद्ध धर्म था वो दो भागों में बटा था, एक था हीनयान और एक था महायान, तो ये इंपॉर्टेंट होगा, याद रखेंगे। अगला पॉइंट कह रहा है कि देवदत्त बुद्ध का चचेरा भाई था, ये चीज़ याद रखिएगा। अब यहाँ पे देखिए छोटा सा टेबल दिया गया और ये टेबल बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा, इस टेबल को आप याद रखिएगा। जो हम लोगों ने ऊपर में देखा था वही चीज़ें यहाँ पे सजा करके लिखी गई है। जैसे प्रथम बौद्ध संगीति चार सौ तिरासी ईसा पूर्व, स्थान कहाँ पे था? राजगृह। अध्यक्षता, अध्यक्षता किसने की थी? महाकश्यप। और किसके समय में हुआ था? अजातशत्रु के समय में। उसी तरह से चारों पॉइंट्स को आप अच्छे से याद रखिएगा। और ज़्यादा जो सबसे पूछा जाता है वो तृतीय बौद्ध संगीति अशोक पाटलिपुत्रा, ये आपको याद रखना है। चलिए फिलहाल हम बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। नेक्स्ट प्रश्न है कि देवदत्त पहले उनका अनुगत बना और फिर बाद में उनका विरोधी बन गया था, गौतम बुद्ध का विरोधी बन गया था। सर्वप्रथम बुद्ध ने चार आर्य सत्यों का उपदेश दिया, वे इस प्रकार हैं: दुख, दुख समुदाय, दुख निरोध और दुख निरोधगामी प्रतिपदा। ये उतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको याद ना रखें तो बेटर होगा। अब देखिए ये ज़्यादा बार पूछा भी गया है तो इसको आप याद रखेंगे कि बुद्ध के जीवन से संबंधित जो प्रतीक थे वो कौन-कौन से थे। जैसे जन्म के समय उनका प्रतीक क्या था? कमल एवं साण कह सकते, कमल व साण। गृह त्याग के समय घोड़ा, ज्ञान के लिए हम कह सकते हैं पीपल यानी कि बोधि वृक्ष, निर्वाण के समय पद्म चिन्ह और मृत्यु जो था इनका स्तूप, ये जो कि प्रतीक है। ठीक है, इनके समय की घटना से संबंधित प्रतीक है। अगला पॉइंट देखिए, महात्मा बुद्ध जो कि कर्म सिद्धांत में विश्वास करते थे, ठीक है, कर्म सिद्धांत में विश्वास करते थे। अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर बुद्ध ने वैशाली में स्त्रियों को बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में प्रवेश की अनुमति प्रदान की थी। देखिए यहाँ से दो चीज़ आपको ध्यान रखना है। पहला चीज़ ये कि स्त्रियों को बौद्ध संघ में भिक्षुणी के रूप में प्रवेश करने की अनुमति जो कि कहाँ पर दी गई, तो वैशाली में दी गई। और ये किसके कहने पर, तो अपने प्रिय शिष्य आनंद के कहने पर दी गई थी। तो यहाँ से दो क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, दोनों को याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट कि बौद्ध संघ में सर्वप्रथम शामिल होने वाली जो स्त्री थी महाप्रजापति गौतमी थी, महाप्रजापति गौतमी थी। तो ये चीज़ ध्यान में रखिएगा। त्रिपिटक बौद्ध धर्म के सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, ये याद रखना है। बुद्ध की मृत्यु के बाद उनकी शिक्षाओं को संकलित तीन भागों में बांटा गया, इन्हीं को त्रिपिटक कहा जाता है। अब यहाँ पे देखिए त्रिपिटक से संबंधित अक्सर एग्जाम्स में तीन चीज़ें देखने को मिलता है। जैसे पूछा जाता है कि संघ संबंधी नियम तथा आचरण की जो शिक्षा है, आचरण की जो शिक्षा है वो कहाँ पे मिलता है, तो त्रिपिटक के जो विनय पिटक है उसमें देखने को मिलता है। उसी तरह से धार्मिक सिद्धांत जो दिए गए हैं बौद्ध का, बौद्धों का धार्मिक सिद्धांत जो सुत्त पिटक में देखने को मिलता है। और दार्शनिक सिद्धांत कहाँ पे, तो अभिधम्म पिटक। ये तीन चीज़ें आपको याद रखना है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म पिटक। ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एकदम वी वी आई, आप इसको अच्छे से याद रखेंगे। अगला पॉइंट्स क्या है कि थेरी गाथा बौद्धिक साहित्य है, ठीक है, थेरी गाथा बौद्ध साहित्य है जिसमें बत्तीस बौद्ध कवयित्रियों की कविताएं संकलित हैं, तो ये इंपॉर्टेंट होगा, याद रखिएगा। आगे बढ़ते हैं, बिहार में राजगीर की पहाड़ियाँ जो कि 400 मीटर की ऊंचाई पर स्थित शांति स्तूप विश्व का सबसे ऊंचा कहा जाने वाला विश्व शांति स्तूप है। तो ये अक्सर पूछा जाता है कि विश्व शांति स्तूप कहाँ पे है, तो कहाँ पे, राजगीर में, ठीक है, राजगीर में। आगे देखिए नेक्स्ट वन है कि भरहुत और सांची के स्तूप की स्थापना मौर्य शासक अशोक के शासनकाल में हुई थी, यानी सांची के स्तूप अक्सर पूछा जाता है अशोक के समय में हुआ था। अमरावती स्तूप का निर्माण किसने कराया था, तो सातवाहन के समय में हुआ था अमरावती स्तूप का निर्माण। सातवाहनों की राजधानी प्रतिष्ठान या फिर पैठन थी, इनकी प्रारंभिक राजधानी जो थी अमरावती मानी जाती है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट प्रश्न है कि महास्तूप का निर्माण अशोक के समय में ईंटों की सहायता से हुआ था, जिसके चारों ओर काष्ठ की वेदिका बनी हुई थी, ठीक है। शुंग काल में उसने शुंग काल में उसे पाषाण पट्टिकाओं से जड़ा गया तथा वेदिका में भी पत्थर की ही बनी होती थी। देखिए ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप इसको चाहो तो पढ़ सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है कि सातवाहन युग में वेदिका के चारों दिशाओं में चार तोरण लगा दिए गए थे, चार तोरण लगा दिए गए थे। अगला पॉइंट है कि बौद्ध दर्शन में क्षणिकवाद को स्वीकार किया गया, बौद्ध दर्शन में क्षणिकवाद को स्वीकार किया गया और गौतम बुद्ध को एशिया के ज्योतिपुंज के तौर पर भी जाना जाता है। गौतम बुद्ध के जीवन पर एडविन अर्नाल्ड ने लाइट ऑफ एशिया नामक काव्य पुस्तक की रचना की। यह लंदन में अठारह सौ उनासी ईस्वी में प्रकाशित हुई थी। तो लाइट ऑफ एशिया पुस्तक किसने लिखी है? एडविन अर्नाल्ड ने। आगे भी देखते हैं, एशिया लाइट ऑफ एशिया पुस्तक जो कि ललित विस्तार के विषय वस्तु पर आधारित है, ललित विस्तार विषय के वस्तु पर आधारित है। अगला पॉइंट है कि कुषाण काल में ही गंधार एवं मथुरा कला शैली के तहत बौद्ध और बोधिसत्व की बहुसंख्य मूर्तियों का निर्माण हुआ था। एक चीज़ मैं आपको बता दूं फ्रेंड्स, बुद्ध की जो प्रथम मूर्ति बनी थी वो मथुरा कला शैली में बनी थी, जबकि बुद्ध की सर्वाधिक जो मूर्तियां बनी थी वो गंधार कला शैली में बनी थी। तो ये दोनों में बहुत ज़्यादा डिफरेंसेस है, इसको आप याद रखिएगा, क्योंकि अगर क्वेश्चंस पूछ ले कि बुद्ध की प्रथम मूर्ति किस शैली में बनी थी तो वहाँ पे आपको कन्फ्यूजन नहीं करना है, वहाँ पे सही आंसर होगा मथुरा कला शैली में प्रथम मूर्ति बनी थी। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट है कि भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ की बुद्ध मूर्ति जो कि गुप्त काल से संबंधित है, ये ध्यान रखिएगा गुप्त काल से संबंधित है भूमि स्पर्श मुद्रा की सारनाथ की मूर्ति। अगला पॉइंट्स क्या कह रहा है कि बौद्ध ग्रंथ अंगुत्तर निकाय में वर्णित सोलह महाजनपदों की सूची आपको पता है इसमें दी गई है। मल एक महाजनपद था, याद रखिएगा फ्रेंड्स कि अगर पूछ ले कि सोलह महाजनपदों की सूची किस बौद्ध ग्रंथ में देखने को मिलता है तो अंगुत्तर निकाय में देखने को मिलता है। नागार्जुन कनिष्क के दरबार की एक महान विभूति था, उसकी तुलना मार्टिन लूथर से की जाती है। ठीक है, कनिष्क के दरबार में वसुमित्र, अश्वघोष, चरक ये सभी रहते थे। तो फ्रेंड्स हम लोगों ने बौद्ध धर्म को देखा यानी कि एंशिएंट हिस्ट्री देख लिया। अब यहाँ पे एक छोटा सा टॉपिक और कवर करते हैं, रसायन विज्ञान से परमाणु संरचना तथा रासायनिक बंध। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं। पहला पॉइंट दिया गया है कि नाभिकीय ऊर्जा एक ऐसी ऊर्जा है जो प्रत्येक परमाणु में अंतर्निहित होती है। बस ध्यान से पढ़ते चलिएगा, सारे पॉइंट्स को अच्छे से याद रखिए, हो सके तो नोट डाउन भी करके रखिए, बाद बाद में रिवीजन करते रहिए। अगला पॉइंट्स क्या है कि सभी मौजूदा नाभिकीय ऊर्जा संयंत्रों में विखंडन का प्रयोग किया जाता है। ध्यान रखेंगे सभी नाभिकीय जो ऊर्जा संयंत्र उनमें विखंडन का प्रयोग किया जाता है, न कि संलयन का। ये पॉइंट्स बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए अगला पॉइंट्स क्या है कि परमाणु रिएक्टरों में प्रयुक्त जो ईंधन होता है वो यूरेनियम होता है। यहाँ से दो क्वेश्चन बन सकता है। पहला चीज़ कि परमाणु रिएक्टरों में कौन सा ईंधन होता है, यूरेनियम होता है। और मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि यूरेनियम के अयस्क के कौन कौन से, तो पिच ब्लेंड और कार्नोटाइट। ठीक है, पिच ब्लेंड और कार्नोटाइट याद रखिएगा। अगला पॉइंट देखिए क्या है कि परमाणु रिएक्टर के अंदर यूरेनियम परमाणु नियंत्रण श्रृंखला अभिक्रिया के द्वारा विखंडित किए जाते हैं। ठीक है, परमाणु रिएक्टर के अंदर यूरेनियम परमाणु नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया के द्वारा विखंडित किए जाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि मंदक न्यूट्रॉनों की गति को मंद करता है। जो मंदक होते हैं न्यूट्रॉनों की गति को कम करता है। अगला पॉइंट कि भारी जल, ग्रेफाइट और बेरिलियम ऑक्साइड का प्रयोग मंदक के रूप में किया जाता है। एक्चुअली आपने शायद दो लोग दो नाम ही सुना होगा, भारी जल और ग्रेफाइट, ठीक है, जो कि मंदक के रूप में यूज़ किया जाता है। लेकिन एक और नाम याद रखिएगा, बेरिलियम ऑक्साइड, इसका भी प्रयोग मंदक के रूप में किया जाता है। भारी जल को सर्वोत्तम मंदक माना जाता है। भारी जल क्या होता है? ड्यूटेरियम ऑक्साइड डी टू ओ, जो कि हाइड्रोजन का ये एक आइसोटॉप्स होता है। आइसोटॉप्स क्या होता है हम आगे इसके बारे में डिस्कस करेंगे, फिलहाल यहाँ पे देखिए प्राकृतिक रेडियो एक्टिविटी की खोज किसने की थी? तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में फ्रांसीसी वैज्ञानिक हेनरी बैकरल ने की थी। ठीक है, अगला पॉइंट कि सूर्य में ऊर्जा का जो निरंतर सृजन होता है वो किसके कारण होता है? तो नाभिकीय संलयन के कारण होता है। नाभिकीय संलयन जिसको इंग्लिश में न्यूक्लियर फ्यूजन कहते हैं। ठीक है, न्यूक्लियर फ्यूजन। अगला पॉइंट कि हाइड्रोजन बम एडवर्ड टेलर ने विकसित किया था।
देखिए फ्रेंड्स, यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइड्रोजन बम किस सिद्धांत पर कार्य करता है, तो नाभिक के संलयन के सिद्धांत पर, जबकि परमाणु बम विखंडन के सिद्धांत पर कार्य करता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि पदार्थ का परमाणु सिद्धांत डाल्टन ने प्रतिपादित किया। उनके अनुसार पदार्थ अत्यंत छोटे-छोटे अविभाजक कणों से मिलकर के बना होता है, जिनके परमाणु कहते हैं। बाद में ये कथन जो कि गलत साबित किया गया था और इसके बाद बताया गया था परमाणु के भी विभाजित किए जा सकते हैं और इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन जो न्यूट्रॉन होता है वो सबसे छोटा कण माना गया था। ठीक है, अगला पॉइंट क्या है कि दो न्यूट्रॉनों के बीच आकर्षण बल निम्न होते हैं, गुरुत्वीय बल और नाभिकीय बल। अगला पॉइंट कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन एक ऋण आवेशित कण है जिसकी खोज जे जे थॉम्सन ने कैथोड किरणों में की थी। तो यहाँ से दो पॉइंट्स कि इलेक्ट्रॉन किस प्रकार का आवेशित कण होता है, तो ऋण आवेशित कण होता है जिसकी खोज जे जे थॉम्सन ने की थी, कैथोड किरणों में की थी। कैथोड जो होती है इलेक्ट्रॉन की धाराएं होती हैं। सर्वाधिक विद्युत ऋणात्मक तत्व कौन सा है? फ्लोरीन है। जबकि सर्वाधिक वैद्युत धनात्मक तत्व कौन सा है? तो फ्रांसियम है। फ्रांसियम, I hope कि आपको ये चीज़ पता होगा। ठीक है, ध्यान रखिएगा। अक्सर एग्जाम्स में पूछा जाता है कि सर्वाधिक वैद्युत ऋणात्मक तत्व तो फ्लोरीन कई बार पूछा जा चुका है, लेकिन आप ध्यान रखिएगा कि वैद्युत धनात्मक तत्व फ्रांसियम होता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसी तत्व के रासायनिक गुण नाभिक के बाहर विचरण करने वाले इलेक्ट्रॉनों की संख्या द्वारा तय की जाती है। जब भी कोई रासायनिक यानी किसी तत्व का रासायनिक गुण के बारे में बात की जाती है तो नाभिक के बाहर जो चक्रण करते हैं, विचरण कर रहे होते हैं इलेक्ट्रॉन, उनकी संख्या के द्वारा तय की जाती है कि इसका रासायनिक गुण किस तरह से होगा। न्यूट्रॉन का द्रव्यमान हाइड्रोजन परमाणु के द्रव्यमान के बराबर होता है। ठीक है, ये याद रखिएगा। अब आगे बात करते हैं कि वे तत्व जिनके प्रोटॉनों की संख्या या फिर परमाणु क्रमांक समान और न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न होती है उसे हम लोग समस्थानिक कहते हैं। मैंने आपको ऊपर बताया था कि हम लोग आइसोटॉप्स के बारे में आगे बात करेंगे। तो देखिए आइसोटॉप्स यही होता है जिसके परमाणु संख्या तो समान होते हैं लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न भिन्न होती है। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल अगर हम बात करें तो आप यहाँ पे देखिए वन एच वन होता है, वन एच टू होता है, वन एच थ्री होता है, यानी हाइड्रोजन के तीन समस्थानिक होते हैं, one H one, one H two और one H three. One H one जो होता है वो इसको हम लोग प्रोटियम कहते हैं, जबकि वन एच टू को ड्यूटेरियम कहते हैं और वन एच थ्री को ट्राइटियम कहते हैं। तो इनका देखिए आप जो यहाँ पे जो नीचे देख रहे हैं वो परमाणु संख्या होता है और ऊपर का परमाणु द्रव्यमान होता है। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि देखिए इनका जो परमाणु संख्या वो तो सभी समान है, और न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं, जब परमाणु द्रव्यमान से हम परमाणु संख्या को घटाएंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या निकल जाएगी। तो यहाँ पे तो जीरो होगा, यहाँ पे एक होगा और यहाँ पे दो होगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि परमाणु संख्या तो सभी में समान है लेकिन न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न है। तो यहीं पे कहा जाता है कि प्रोटॉनों की संख्या बराबर जबकि न्यूट्रॉनों की संख्या भिन्न हो तो उसे हम समस्थानिक कहते हैं। इंग्लिश में इसको आइसोटॉप्स कहते हैं। ठीक है, क्लियर हो गया। अगला पॉइंट्स, परमाणु का संगठन करने वाले तीन मौलिक जो कण होते हैं वो कौन से? इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन। प्रोटॉन एक धनावेशित कण है जबकि इलेक्ट्रॉन एक ऋणावेशित कण है। ये बहुत बार इंपॉर्टेंट है, पूछा गया तो याद रखिएगा कि प्रोटॉन जो होता है वो धनावेशित कण होता है जबकि इलेक्ट्रॉन एक निगेटिव चार्ज होता है। ठीक है, अगला पॉइंट देखिए कि किसी परमाणु के नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉनों तथा प्रोटॉनों की संख्या या का योग जो होता है उसके द्रव्यमान संख्या के बराबर होता है। जो मैंने आपको ऊपर बताया था वही चीज़ यहाँ पे लिखी गई है कि नाभिक में उपस्थित न्यूट्रॉन और प्रोटॉन को अगर हम जोड़ दिया जाए, उनकी संख्या का जोड़ दिया जाए तो द्रव्यमान संख्या निकलता है। अगला पॉइंट कि नाभिक में उपस्थित प्रोटॉनों की संख्या को परमाणु क्रमांक कहते हैं, यानी प्रोटॉनों की संख्या और परमाणु क्रमांक दोनों एक ही चीज़ है, दोनों के बराबर होता है। अगला पॉइंट, चलिए आगे बढ़ते हैं और यहाँ पे ध्यान दीजिएगा शुद्ध जल का पीएच वैल्यू कितना होता है, सात होता है। ठीक है, शुद्ध जल का पीएच वैल्यू सात होता है, यानी कि उदासीन होता है, ना तो अम्लीय और ना ही क्षारीय। आगे देखते हैं, अगला पॉइंट कह रहा है कि हाइड्रोजन परमाणु में प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन और न्यूट्रॉन की संख्या कितनी होगी। तो देखिए हाइड्रोजन परमाणु में प्रोटॉन की जो संख्या होगी वो एक होगा, क्योंकि परमाणु संख्या ही प्रोटॉन की संख्या हो गया एक हो गया। इलेक्ट्रॉन की संख्या भी एक ही होगा, क्योंकि प्रोटॉन की संख्या और इलेक्ट्रॉन की संख्या बराबर होता है। न्यूट्रॉन की संख्या कैसे निकालते हैं, अगर हम द्रव्यमान में से घटा दे प्रोटॉन की संख्या तो हमें निकल जाएगा, यानी एक में से घटाएंगे तो जीरो आएगा, तो कह सकते हैं न्यूट्रॉन जीरो होता है। और ये कभी-कभी डायरेक्ट पूछा जाता है कि हाइड्रोजन में न्यूट्रॉनों की संख्या कितनी होती है, तो शून्य होता है। ठीक है, चलिए अगला पॉइंट देख लीजिए क्या है कि किसी तत्व के परमाणु संख्या सत्रह है तो इस परमाणु के प्रत्येक सेल तथा सब सेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या क्या होगी। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास अगर आपने पढ़ा होगा तो आपको ये चीज़ पता होगा कि किस तरह से भरा जाता है सेलों को, दो आठ आठ अठारह बत्तीस इस तरह से करके। तो यहाँ पे देखिए सत्रह यानी कि दो आठ सात, तो ये टोटल हो गया सत्रह। इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को पूरा किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट पॉइंट कह रहा है कि जल का क्वथनांक अधिक होता है क्योंकि इसके अणु हाइड्रोजन आबंध से बंधे होते हैं, इस कारण से इनका क्वथनांक अधिक होता है। अगला पॉइंट कह रहा है कि तत्वों की कर्षण शक्ति, कर्षण शक्ति यानी कि वैलेंसी, ठीक है, वैलेंसी जो होता है इसका निर्धारण किसी तत्व की परमाणु संख्या की सहायता से नहीं करते। क्यों नहीं करते? क्योंकि किसी भी तत्व का जो संयोजकता होता है, जिसको हम वैलेंसी कहते हैं इंग्लिश में, संयोजकता का निर्धारण बाह्यतम कोश में, बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉनों की संख्या के द्वारा होता है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है, ठीक है। अगला पॉइंट कि हाइड्रोजन में एक इलेक्ट्रॉन लेकर हीलियम का विन्यास प्राप्त करने की प्रवृत्ति होती है, इस प्रवृत्ति की समानता हैलोजन समूह से रखता है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। अगला पॉइंट क्या कह रहा है कि इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन तथा और न्यूट्रॉन पदार्थ के स्थायी मूलकण है, ये बिल्कुल से एक स्थायी मूलकण है, जबकि पॉजिट्रॉन, न्यूट्रिनो, एंटी न्यूट्रिनो तथा मेसॉन अस्थायी कण है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। अगला पॉइंट कि आवर्त सारणी में क्लोरीन तत्व की इलेक्ट्रॉन बंधुता सबसे अधिक होती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता कितनी होती है? सबसे अधिक होती है। CO2 में बंध कोण अधिकतम होता है, CO2 में बंध कोण अधिकतम होता है। एक परमाणु में दो इलेक्ट्रॉनों की चारों क्वांटम संख्या समान नहीं होती है, यह नियम किसका था? तो पाउली का नियम है, ये आप ध्यान रखेंगे, डायरेक्ट पूछा जाता है। अगला प्रश्न कि रबर के वेल्कनाइजेशन प्रक्रिया का आविष्कार किसने किया था? तो चार्ल्स गुडईयर ने किया था, चार्ल्स गुडईयर। यहाँ से देखिए फ्रेंड्स एक चीज़ ध्यान रखना है कि जो रबर का वेल्कनाइजेशन होता है, यानी कि जो प्रकृति से रबर निकाला जाता है वो काफ़ी लचीला होता है, जिसका प्रयोग हम सीधे नहीं कर सकते, यूज़ नहीं ला सकते, तो उसको थोड़ा सा मतलब यूजेबल बनाने के लिए उसमें सल्फ़र मिलाया जाता है। क्या मिलाया जाता है? सल्फ़र मिलाया जाता है। और इस प्रक्रिया को हम लोग क्या करते हैं? वेल्कनाइजेशन कहा जाता है। ये ध्यान रखिएगा। और इस प्रक्रिया का आविष्कार चार्ल्स गुडईयर ने किया था। अगला पॉइंट कि एसओ टू में वैद्युत संयोजक और सहसंयोजक बंध होते हैं। अगला पॉइंट कि F E three O four में लोहे की संयोजकता दो और तीन प्रदर्शित होती है, दो और तीन प्रदर्शित होती है। देखिए ये सभी पॉइंट्स आपको याद रखना है, डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नाभिक के अलावा डीएनए जो है वो माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। नाभिक के अलावा डीएनए कहाँ पे होता है? माइटोकॉन्ड्रिया में भी पाया जाता है। अगला पॉइंट्स कह रहा है कि हाइड्रोकार्बन ऑटोमोबाइल से उत्पन्न प्रमुख प्रदूषक है, प्रमुख प्रदूषक है। किसी रासायनिक प्रतिक्रिया के दौरान अणुओं के बीच इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है। किसी भी रासायनिक प्रतिक्रिया जो कराई जाती है तो उनमें अणुओं के बीच क्या चीज़ें आदान प्रदान होती है? तो इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान होता है। आधुनिक परमाणु सिद्धांत का प्रणेता किसे माना जाता है? जॉन डाल्टन को माना जाता है। साबुनों का हाइड्रोकार्बन्स के रूप में वर्गीकृत, वर्गीकरण किया जा सकता है। देखिए फ्रेंड्स एक छोटा सा पॉइंट यहाँ पे कि परमाणु की संरचना से संबंधित कुछ पॉइंट्स दिए गए, जैसे मूल कण, प्रतीक, खोजकर्ता, इलेक्ट्रॉन के जो सिंबल है वो किस तरह से होता है, तो ई के पावर माइनस लिखते हैं या फिर बीटा के पावर माइनस। ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, बीटा जो होता है वो भी इलेक्ट्रॉन की प्रवृत्ति का होता है क्योंकि उस पर भी निगेटिव चार्ज ही होता है, तो इस तरह से हम दोनों पर रख सकते हैं। और इसके खोज, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने, प्रोटॉन की खोज ई कह सकते हैं गोल्डस्टीन, और न्यूट्रॉन की खोज जो, जो कि जे चैडविक ने की थी। ध्यान रखिए फ्रेंड्स, कभी-कभी प्रोटॉन के जो खोज करता थे यहाँ पे गोल्डस्टीन ना लिख करके रदरफोर्ड लिख देता है, तो अगर ऑप्शंस में रदरफोर्ड हो तो रदरफोर्ड को टिक करेंगे, गोल्डस्टीन हो तो गोल्डस्टीन को टिक करेंगे। चलिए आगे की तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पे इन मूल कणों के द्रव्यमान और आवेश के बारे में बताया गया, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि इलेक्ट्रॉन जो होता है इसका मास कितना होता है इतना, और इस पे चार्ज निगेटिव होता है, तो यहाँ पे देख सकते हैं माइनस वन पॉइंट सिक्स गुने ten to the power minus nineteen coulomb होता है। ध्यान रखेंगे कुलम्ब होता है, आवेश कुलम्ब में मापा जाता है। प्रोटॉन पे क्या होता है, इतना आवेश धनावेश होता है, और न्यूट्रॉन जो होता है वो बिल्कुल भी इस पे कोई चार्ज नहीं होता, वो उदासीन होता है, शून्य होता है। और ये डायरेक्ट भी पूछा भी जाता है कि न्यूट्रॉन पे आवेश क्या होता है, किस टाइप का आवेश होता है, कितना आवेश होता है, तो इस पर कोई भी आवेश नहीं होता, शून्य होता है, न्यूट्रल होता है। ठीक है, तो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में इतने ही सारे पॉइंट्स थे। I hope कि आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी, और ये वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट्स करके जरूर बताएगा, और नेक्स्ट टॉपिक क्या रखा जाए कमेंट्स कर दीजिएगा ताकि हम भी देख लेंगे आपका नेक्स्ट टॉपिक क्या होता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर कर दीजिए। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.